दोस्तों, इस वक्त मैं खड़ा हूँ Mira road में और यहाँ पर एक बहुत ही फेमस studio है star digital colour lab and photo studio. तो आज हम बात करेंगे इसके ओनर से और जानेंगे उन्होंने इस studio को कैसे डाला, कितना खर्चा आया और किस तरह के इक्विपमेंट्स यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, क्या क्या सर्विसेज दे रहे हैं। तो अगर आप लोग अपना एक PHOTO studio डालने का प्लान कर रहे हैं तो इस इस वीडियो से जो है आपको एक अच्छी खासी जानकारी ज़रूर मिलेगी। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मिलते हैं हम आज studio ओनर से। तो इनका जो नाम है, इनका नाम है बीजू जोसेफ, जो कि ओनर है। So first of all thank you so much mister Biju, आपने आपने हमें टाइम दिया यहाँ पर। मिस्टर बीजू, एक्चुअली हमारा जैसे आप जानते हैं कि यूट्यूब चैनल है, तो यहाँ पर हम अपने दर्शकों को बताना चाह रहे हैं कि जो लोग PHOTO studio डालने का प्लान कर रहे हैं कि भाई कितना एक तो खर्चा आता है, कितना बड़ा आपका ये एरिया, किस कितने एरिया में बना हुआ है, क्या ये रेंटल है या आपका खुद का studio है।
ओके ओके
तो कुछ सवाल पूछेंगे, बस आपको उनका जवाब देना है ताकि हमारे दर्शकों को थोड़ी हेल्प मिले। तो सबसे पहले बीजू जी बताइए, कितने साल हो गए studio को डाल के?
ये ये studio डाल के ट्वेंटी टू इयर्स हो गया। Mira road में स्टार्टिंग का studio है हम लोग का। Twenty two twenty five years हो गया स्टार्ट हो गए।
तो आपको अच्छा खासा इसका मतलब photography इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है।
इंटरेस्ट एक्सपीरियंस है एक्सपीरियंस है।
ओके, वेरी गुड। तो यहाँ पर आप क्या क्या सर्विसेज दे रहे हैं अपने studio में?
इधर हम लोग studio में नॉर्मली studio में जो प्रिंटिंग मतलब photography होते हैं, शूट होते हैं, मॉडलिंग photography, पासपोर्ट photography, ऐसा फैमिली photography, पोर्टफोलियोज, ये सब शूट हम लोग इधर करते हैं PHOTO studio studio में। और काउंटर में जो प्रिंटिंग बिजनेस है वो भी ये करते हैं, और फोटो फ्रेम का, गिफ्ट आइटम्स का, ये सब चालू है।
हाँ हाँ, ओके। ये जो यहाँ पर जैसे आपने ये सब फोटो फ्रेम्स लगाए हुए हैं पूरा।
या या and collage collage frames, collage frames, gift items, ये सब चालू है काउंटर में बिजनेस चालू है।
Okay okay ओके ओके। और उसके अलावा जो है ये जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपके जो काउंटर पे ये सारा पासपोर्ट साइज पिक्चर्स हैं।
ये पासपोर्ट साइज है, different type of passport sizes है, तो वीज़ा के लिए अलग अलग साइज लगते हैं, यूएस वीज़ा, कनाडा वीज़ा, जो भी है पासपोर्ट अलग अलग different type of passport sizes है।
ओके, क्योंकि काफ़ी लोगों को पता नहीं होता कि भाई जैसे थाईलैंड का वीज़ा उसका साइज़ अलग है या यूरोप के अंदर है, अमेरिका का, तो ये सब आप अपने कस्टमर्स को बताते हैं।
बरोबर है, कस्टमर को बताते हैं, क्योंकि इसका प्राइस के साथ हम लोग लिख के रखा, मतलब कोई भी बच्चे लोग भी आए, बड़े लोग भी आया, हम लोग का इधर फिक्स फिक्स प्राइस है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब कोई बच्चे लोग भी आएगा तो कुछ भी उसको जो भी है रीजनेबल प्राइस में मिल जाता है।
ओके
इवन हर प्रोडक्ट के ऊपर हम लोग का प्राइस लिस्ट लगा हुआ है, इवन इधर भी देखेगा हर प्रोडक्ट फ्रेम के ऊपर विद फ्रेम विद प्रिंटिंग के साथ का प्राइस लिखा हुआ है।
ओके, तो इससे कंफ्यूजन नहीं होता।
तो इससे कस्टमर को कंफ्यूजन नहीं होता, इजी हो जाता है। चलो अच्छा ये ये प्रोडक्ट है, ये प्राइस में मिल जाता है।
ओके, तो इसमें थोड़ा बहुत डिस्काउंट होता है आपका या फिक्स प्राइस प्राइस रहता है?
नहीं, हम लोग का फिक्स प्राइस है, फिक्स प्राइस है।
ओके ओके। सो देखिए दोस्तों, एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे यहाँ लगी कि इन्होंने सब जगह अपना जो है प्राइसिंग लिखा हुआ है बिल्कुल क्लियर कट कि भाई अगर आपको पासपोर्ट चाहिए तो इतने पैसे का आएगा, ये फ्रेम चाहिए तो इतने पैसे में आएगा। क्योंकि कई बार कस्टमर बहुत टाइम ऐसे ही वेस्ट करता है, भाई ये कितने का है वो कितने का है पूछ के, तो यहाँ पर हर चीज़ बहुत क्लियर कट है।
चूँकि 22 साल हो गए इनको, तो ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल से टाइम के साथ उन्होंने सीखी होंगी ज़रूर। अच्छा, दूसरी चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि इसके अलावा आपका studio अंदर है, तो क्या अंदर देख सकते हैं studio?
हाँ जी, हाँ अंदर देखिए, आइए आइए प्लीज़।
तो एक बार अंदर आ जाइए, मैं अपने कैमरामैन को बोल रहा हूँ अंदर आने के लिए। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये आप देख पा रहे हैं इनका एक अंदर पीछे studio बना हुआ है पूरा।
हाँ,
तो यहाँ पर ये कौन सी आपने दो लाइट लगाई हुई हैं?
ये एलिनक्रोम, एलिनक्रोम डी लाइट करके, ये दोनों एलिनक्रोम का सेट है।
डी लाइट, ये है D light F X two.
D light F X two Elinchrom,
Okay okay, ये कितने का लाइट आपको पड़ा? ये क्या किट है पूरा? ये
ये किट है, दोनों एक किट होता है। इसका किट का प्राइस अब twenty five thousand,
twenty five thousand में। क्या क्या उसमें मिला ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में?
twenty five thousand में लाइट पूरा दोनों किट मिल जाता है और लाइट उसका जो फ्रेम के साथ, सॉफ्ट बॉक्स के साथ है पूरा विद द स्टैंड है।
ये सॉफ्ट बॉक्स है। ओके okay, with stand and all पूरा।
विद स्टैंड है।
तो यहाँ पर आपका, अच्छा मैं थोड़ा सा उल्टा घुमाता हूँ तो ये पीछे बैकग्राउंड ये है शूट, शूट करने के लिए।
ये बैकग्राउंड है, background normally white, normally white background में हम लोग शूट करते हैं, फिर कोई भी बैकग्राउंड चेंज करने में इजी रहता है और चेंज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं।
हाँ ओके, तो ये जैसे आपने इधर अपना जो है ये चेंज कर सकते हैं बैकग्राउंड करके। ओके,
और वाइट बैकग्राउंड से डिजिटली चेंज करने में भी इजी रहता है। बैकग्राउंड चेंज, कंप्यूटराइज बैकग्राउंड चेंज होता है, इजी रहता है।
अच्छा वहाँ पे आप पूरा, आप इधर आ जाइए थोड़ा कैमरा के सामने।
ओके,
तो वहाँ पे जैसे मतलब अच्छा कंप्यूटर पे आप मतलब बाद में
कंप्यूटर में बैकग्राउंड चेंज हो जाता है। नॉर्मली जो फैमिली फोटोज क्लिक होता है उसको बैकग्राउंड दूसरा बैकग्राउंड डालता है, तो इसके लिए वाइट बैकग्राउंड में शूट करते हैं नॉर्मली।
ओके ओके, उसके अलावा आपने यहाँ पे जैसे ग्रे कलर का भी बैकग्राउंड, बैकग्राउंड बनाया पूरा।
ग्रे कलर का बैक ग्रे भी यूज़ करते हैं।
ओके, और ये जो है आपका ये थोड़ा पीछे स्टोरेज है पूरा।
ये स्टोरेज है अपना फ्रेम का स्टोरेज है, ज़्यादा करके फ्रेम सेल्स होते हैं studio में, सबसे ज़्यादा सेल होते हैं फ्रेम आइटम्स है, फ्रेम या तो फ्रेम हम लोग स्टोरेज वैरायटी फ्रेम स्टोरेज करना पड़ता है।
ओके, अच्छा, that is
फोर बाई सिक्स से लेके हर साइज़ का फ्रेम स्टोर करना पड़ता है।
okay okay hmm okay okay fine. तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जब आप अपना एक studio डाल रहे हैं तो यहाँ पर मुझे जो इनकी अच्छी बात लगी वो ये लगा कि एक तो बहुत ही नीट एंड क्लीन प्लेस है, दो लाइट है छोटी सी जगह में जिसमें आप आराम से आप पासपोर्ट साइज़ photography कर सकते हो, हेडशॉट, पोर्ट्रेट्स ये सब आप अपने छोटे studio में ले सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे दो लाइट है, एक लाइट और इन्होंने रखा है, ये, ये कौन सा लाइट है?
ये डिजिटेक का लाइट है, ये हम लोग जो मॉडलिंग पोर्टफोलियो शूट के लिए यूज़ करते हैं, तभी डिजिटेक है
ओके ओके, डिजिटेक का ये, ये है D S F four one zero pro plus.
Pro plus.
ये लाइट कितने का मिला?
ये कुछ नाइन थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास है, ट्वेल्व नाइन टू
नाइन टू ट्वेल्व थाउजेंड के बीच में, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग सोच रहे हैं कि आपको अपना एक studio बनाना है, तो मुझे जहाँ तक जो चीज़ समझ में आई वो है कि इन्होंने अपना studio दो सेक्शन में बांटा है। एक तो है पूरा बाहर का, यानी कि जब आप एंट्री करते हो, और दूसरा जो है वो है इनका एक काउंटर जहाँ पे ये खड़े होते हैं और कस्टमर को डील करते हैं। तीसरा जो दूसरा हिस्सा है पीछे का, जहाँ हम इस वक्त खड़े हैं, ये देखिए इस तरह से बंद कर लिया, ये हो गया इनका एक छोटा सा PHOTO STUDIO. तो ये टोटल कितने स्क्वायर फीट जगह में बनाया आपने?
ये टोटल होते हैं सेवेंटी स्क्वायर फीट होता है।
Two seventy square feet okay.
two two सेवेंटी
तो ये जगह आपका अपना है या रेंट पर है?
नहीं, ओन ओन शॉप है।
ओके, तो जगह इन्होंने ले लिया, हालांकि mumbai के
टू सेवेंटी कारपेट एरिया है, कारपेट एरिया है two seventy carpet Area.
270 carpet area. Okay, तो mumbai में भैया ये अपना studio खुद ओन करते हैं, तो that's a very big thing, क्योंकि mumbai के अंदर जैसे कि आप लोग जानते हैं जगह बहुत ही महंगी मिलती है, स्पेशल, स्पेशली जो कमर्शियल प्रॉपर्टी है वो बहुत ही एक्सपेंसिव है। तो ये 22 साल पहले लिया था,
बाईस साल पहले लिया था, सस्ता मिल गया तो प्रॉपर्टी सस्ता।
तब तो बहुत सस्ता मिल गया होगा। हाँ, आज तो यहाँ तो बहुत महंगा Mira road में।
हाँ, आज तो इधर महंगा है।
राइट, तो ये studio इनका बिल्कुल एक स्टेशन रोड को कनेक्ट करता हुआ है, तो बहुत ही फेमस है यहाँ पर इस जगह। चलिए थोड़ा सा बाहर चलते हैं और हमारे दर्शकों को दिखाते हैं और क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है यहाँ पे।
ओके,
आ, यहाँ पे मैं कुछ देख पा रहा हूँ, ये आपके प्रिंटर है यहाँ पे।
ये ये हम लोग का प्रिंटर है, जो इंस्टेंट जो इंस्टेंट जो photography का जो प्रिंट करते हैं ये प्रिंटर में करते हैं।
हाँ। हम्म।
एप्सन का एल एट ज़ीरो फाइव मॉडल है,
ओके, एप्सन का एट जीरो, ये कितने का पड़ा आपको?
L L eight zero five twenty eight thousand,
ये पड़ा आपको 28,000 का।
twenty eight twenty eight thousand same model है दोनों।
okay, तो इस, तो इसमें सारा कलर प्रिंटिंग सब होता है।
इसमें कलर प्रिंटिंग होता है, कलर प्रिंटिंग होता है।
ओके, तो भाई अगर आपको अपने लिए प्रिंटर लेना है तो कम से कम एक अच्छा प्रिंटर जो है करीब 28,000 के आसपास आता है। और ये आपने क्या एक ज़ेरॉक्स मशीन भी लगाई हुई यहाँ पे?
ये Xerox black and white Xerox printer है, मतलब ज़ेरॉक्स भी हम लोग करते हैं इधर काउंटर में। अभी photography के धीरे धीरे बिजनेस थोड़ा डाउन लाइक जाते तो फिर उसके लिए ज़ेरॉक्स भी ऐड कर दिया हम लोग।
ओके, तो ये कोविड, अभी जैसे कोविड आया तो फ़र्क पड़ा उससे?
अभी ये दो साल दो साल कोविड <laughs> दो साल से अभी ये ज़ेरॉक्स भी ऐड किया तो कस्टमर थोड़ा एंट्री ज़्यादा होते है उससे वजह से।
ओके, तो एक चीज़ मैं जोसेफ जी आपसे जानना चाहूँगा, देखिए क्या है कि बहुत सारे हमारे जो दर्शक हैं, बहुत यंग लोग भी हैं, छोटे-छोटे गांव से, विलेज से, स्मॉल सिटीज़ से भी है, वो लोग अपना studio डालना चाहते हैं, तो उनको क्या एडवाइस होगा आपका?
अभी studio ओके, उनके लिए एडवाइस, खाली photography में studio आज के तारीख में रन करना बहुत डिफिकल्ट है, तो उसको गिफ्ट आइटम्स है, फ्रेम्स है, गिफ्ट आइटम्स है, ये सब एड ऑन प्रोडक्ट्स करना पड़ेगा। मतलब इसमें काउंटर में कुछ प्रोडक्ट्स ऐड करके सेल करना पड़ेगा उसको।
हाँ, मतलब खाली, आ, जो इनका कहने का मतलब है खाली photography पे आप यहाँ पर आज इतने बड़े, जैसे mumbai में कंपटीशन भी बहुत है, आप बाहर निकलेंगे तो यहाँ कम से कम 15 एक studio ऐसे ही मिल जाएंगे।
बराबर।
तो सिर्फ photography से ही काम नहीं चलेगा, अगर आप एक studio डाल रहे हैं तो वहाँ पर आप अपने लिए थोड़े से, अ, एड ऑन्स आइटम रखिए, जैसे गिफ्ट आइटम्स हैं, राइट?
पर्सनलाइज गिफ्ट आइटम्स, पर्सनलाइज हम लोग ज़्यादा करके प्रोडक्ट्स से पर्सनलाइज गिफ्ट है, फोटोग्राफिक रिलेटेड ही गिफ्ट आइटम्स ही है। अभी मग प्रिंटिंग है, पिलो प्रिंटिंग है, टी शर्ट प्रिंटिंग है, फोटो फ्रेम्स है, कोलाज फोटो फ्रेम्स है, ये सब मोबाइल कवर प्रिंटिंग है, ये सब आइटम्स, ये, ये सब आइटम्स हम लोग करके सर्विस देते हैं कस्टमर को।
हम्म, ओके, ये सारा, ये सब करते हैं पूरा।
सब सभी मतलब फोटोग्राफिक रिलेटेड प्रोडक्ट ही है गिफ्ट, गिफ्ट आइटम्स में।
ओके, और उसके अलावा जो जैसे आपने बताया ये तो सब आपके studio में सर्विसेज हो गया, जैसे पासपोर्ट का है या आपने पोर्टफोलियो का बताया, पोर्ट्रेट है, आ, उसके अलावा वेडिंग का भी आप देखते हैं?
बराबर बराबर है। वेडिंग का भी करते हैं हम लोग, वेडिंग photography करते हैं,
ओके,
कोई भी इवेंट्स का photography हम लोग करते हैं।
वो सारा मैं देख रहा था अभी स्कूल का अपने बच्चों का कुछ लिया हुआ है यहाँ पे पूरा।
हाँ, स्कूल का photography अभी Mira road में दो स्कूल का हम लोग फोटो दो तीन स्कूल का हम लोग फिक्स photography हम लोग ही करते हैं।
हम्म, हम्म।
कुछ भी फंक्शन होएगा तो हम लोग को ही कॉल आता है।
तो दोस्तों आप इस बात का ध्यान रखिए कि जब आप अपने एक studio डालें तो यहाँ पर आपको ना केवल अपने studio के लिए काम करना है, बल्कि ये भी ध्यान रखिए कि जैसे ये स्कूल के लिए भी शूट करते हैं, इवेंट्स का काम करते हैं, पार्टीज़ भी मेरे ख्याल से करते होंगे, बर्थडे पार्टीज़, बर्थडे पार्टीज़ है, वेडिंग है, तो ये सब चीज़ें जब आप करेंगे एक साथ मल्टी खूब सारा काम, तब जाके जो है एक photography business को आप अच्छे से रन कर पाएंगे।
पार्टी बर्थडे पार्टीज भी करते हैं।
एक सवाल है बीजू जी की, 22 साल आपको इस इंडस्ट्री में हो गए, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है और अभी करंटली क्या प्रॉब्लम्स है आजकल?
<laughs> अभी कोविड का वजह से थोड़ा बिजनेस डाउन हो गया। अपना जो बिजनेस है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट डाउन है अभी। अभी पिछले दो साल से, दो साल मतलब एक डेढ़ एक साल से कोविड चल रहा है, डेढ़ दो साल से अभी बिजनेस डाउन है, फिफ्टी परसेंट है ऑलमोस्ट फिफ्टी।
दो साल से, हाँ एक साल से तो कोविड चल ही रहा है। हाँ
ये कोविड का वजह से ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट बिजनेस डाउन है। तो उसके लिए सर्वाइव करने के लिए तो अपने को करना पड़ता है। अभी ऑन शॉप है तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता है। बाकी
ठीक है। तो मान लीजिए जैसे कि आज की जो जनरेशन है वो ज़्यादातर बहुत सारा पैसा नए कैमरा, लेंसेज और लाइटिंग गियर्स पे खर्चा करती है। आपका क्या एडवाइस है? आप भी बिल्कुल लेटेस्ट गियर यूज़ करते हैं या अपना आपको मालूम है कि भाई नया हो पुराना हो फोटोज़ तो अच्छी आती ही है, थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ चीज़ें हो जाती है, आपका क्या कहना है?
बराबर। कैमरा अभी देखो day by day camera update होते जाते हैं, नए कैमरा उसका प्राइस भी प्राइस भी उस हिसाब से।
हाँ वो
तो चेंज करने के तो photography कितना ऐसा आइटम है, कोई जो कुछ नया आइटम आता है उसमें शूट करेगा तो उसका रिजल्ट क्लैरिटी रिजल्ट उतना अच्छा आता है। अभी नया नया जो वेडिंग्स होते हैं, अभी आजकल का जो वेडिंग्स होते हैं उसमें जो कैमरा यूज़ करना है हाईली प्रोफेशनल कैमरा यूज़ करना पड़ता है। कस्टमर ही पूछ रहे हैं कौन सा कैमरा तुम लोग यूज़ करेगा। अभी मैं नॉर्मल कैमरा यूज़ करेगा तो कस्टमर को भी मालूम है, आजकल कस्टमर भी नेट में पूरा इन्फॉर्मेशन लेके आता है, ये कैमरा यूज़ करना पड़ता है तो रिजल्ट उसका आता है, ऐसा है।
राइट राइट ओके। तो इट्स मोर लाइक कि अपने पास में अगर गियर्स अच्छे हैं तो एक थोड़ा एडवांटेज रहता है पूरा।
हाँ बराबर है।
तो अभी क्या क्या यूज़ करते हैं वेडिंग के लिए, अगर मैं आपसे ऐसी पूछ रहा हूँ जस्ट, कौन से कैमरा लेंसेज?
क्या हम लोग कैनन का मार्क थ्री यूज़ करते हैं अभी फ़िलहाल। अभी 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 वो चेंज करने के टाइम भी हो गया। अभी मार्क थ्री चल रहा है, अच्छा चल रहा है।
मतलब मार्क थ्री चल रहा है। अच्छा हाँ चल रहा है।
अभी पिछले दो साल से मैं वही यूज़ कर रहे हैं, mark three mark three Canon
तो देखिए हाँ <coughs> मार्क थ्री। तो देखिए दोस्तों, जोसेफ साहब 22 साल से हैं, आज भी मार्क थ्री यूज़ कर रहे हैं। हालांकि मार्क थ्री को आए काफ़ी टाइम हो गया, बट जैसा वो बता रहे हैं कि मैं हमेशा अपने वीडियो में बोलता हूँ कि मार्क थ्री के बाद मार्क फोर आया, अभी आर फाइव आ गया, आर सिक्स आ गया, कैनन की बात कर रहे हैं तो, तो ठीक है, फीचर्स बढ़ गए, मिररलेस आ गया, टेक्नोलॉजी बढ़ गई, लेकिन मार्क थ्री स्टिल बहुत अच्छा कैमरा है, क्योंकि मैंने भी बहुत शूट किया मार्क थ्री पे।
you you shoot किया ना, बराबर है।
It's very good specially in low light also, like like पूरा।
बराबर।
तो कैमरा लेंसेज आप लीजिए, लेकिन यहाँ पर एक बिज़नेस के बारे में भी जो है हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि बिज़नेस कैमरा लेंसेज खरीदना एक अलग चीज़ है और बिज़नेस को रन करना एक कम्प्लीटली डिफरेंट गेम होता है। तो बिज़नेस रन करने के लिए क्या-क्या काबिलियत होनी चाहिए, जो लोग आज नए बच्चे हैं उनको क्या कहना चाहेंगे?
बिजनेस रन करने के लिए
क्योंकि अभी जैसे आप studio चला रहे हैं और आप तो आपका पूरा मेन मार्केट में है यहाँ पे, तो आपको पता रहता है कि कस्टमर की क्या डिमांड है और कस्टमर क्या देखता है आके, और आप, आप as a studio owner, as a business owner, आप, आप, आपको क्या क्या आप कहना चाहेंगे लोगों से भी, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
बराबर है। बिजनेस रन करने के लिए तो मैंने आपको बताया तो ये जो एड ऑन प्रोडक्ट्स है ज़रूर चाहिए, एड ऑन प्रोडक्ट्स चाहिए।
एड ऑन प्रोडक्ट्स हो गया, नो I am talking, ये तो सब आ गया। अभी क्या होता है ना, कई लोग खरीद लेते हैं, इन्वेस्टमेंट भी कर लेते हैं, बट बोलते हैं कि हमारा बिजनेस नहीं चल रहा है, तो और क्या है?
ओके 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 वो तो डिपेंड्स। अभी अभी देखो कोई भी studio अभी कुछ किसी के पास पैसा है तो studio चालू करने में बहुत इन्वेस्टमेंट तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट तो है ही नहीं। अभी लाइटिंग खरीद दिया, दो प्रिंटर खरीद दिया, studio चालू कर सकते हैं। लेकिन जो पोटेंशियल एरिया है, जो किधर studio डालने का डिपेंड्स, उसके ऊपर भी डिपेंड्स है। तो studio सक्सेस होता है।
मतलब आपका मतलब है किस लोकेशन में, किस एरिया में एरिया डाल रहे हैं।
लोकेशन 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 अभी
ओके, हाँ, तो ये एक बहुत अच्छा पॉइंट बताया कि लोकेशन जो है वो मैटर करती है बिजनेस में।
ओ मैं तो ये जान रहा है जो लोकेशन है नियर बाई स्कूल्स होना चाहिए, कॉलेज है, स्कूल है, ऐसा एरियाज होना, completely residential area with school वगैरह होना चाहिए।
हाँ हाँ
अभी मेरा जो लोकेशन है नियर बाई स्कूल है, दो तीन स्कूल है, हॉस्पिटल है, स्कूल है, कम्प्लीटली रेसिडेंशियल एरिया है।
हाँ हाँ,
तो ये मेरा मेरा जो कस्टमर्स है वो परमानेंट, अभी मैं बोला ना बीस बाईस साल हो गया, बाईस साल से फिक्स कस्टमर्स है मेरे पास।
तो यहाँ पर रोज कोई ना कुछ,
और मेरा मेरे पास कस्टमर का पूरा डेटा सेव है।
हाँ हाँ,
तो कस्टमर आके बोलेगा दस साल पहले का भी फ़ोटो पासपोर्ट चाहिए तो, तो पासपोर्ट निकाल के दे सकते हैं।
तो, तो ये एक तरह का एक अच्छा क्वालिटी है, मतलब कि अगर आप कोई photography business कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपने कस्टमर का डेटा जो है वो भी बहुत संभाल के रखना है, क्योंकि कस्टमर इज़ अ किंग. और अगर कस्टमर का आप ध्यान नहीं रखेंगे, जैसे उन्होंने बहुत अच्छी बात लगी, दस साल पुराना भी ये पिक्चर्स ढूंढ के दे देते हैं, भाई किसी ने पासपोर्ट साइज़ निकाला है तो डेटा बहुत, आज की तारीख में तो डेटा इज़ एवरीथिंग दोस्तों।
दे देते दे देते।
तो ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो भी कस्टमर के साथ, जिनके साथ भी शूट कर रहे हैं, आप उनका पूरी मालूमात रखिए, उनके साथ कर अपडेट रखिए। अगर उनके फ़ोन नंबर चेंज हो रहे हैं या कस्टमर कहाँ पर है, तो कस्टमर का पूरा डेटा रखना, मैनेज करना, ये बहुत ही आ, अच्छी चीज़ लगी। देखिए यहाँ पर इन्होंने अभी ड्रॉर खोला है तो मैं देख सकता हूँ काफ़ी सारे, एक बार कैमरा थोड़ा लेके आएंगे यहाँ पे।
अभी ये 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 पासपोर्ट साइज photography का हम लोग ऐसा प्रिंट आउट करके ऐसा डेट डाल के रख देते हैं कवर के ऊपर।
हाँ हाँ हाँ,
ये देखो, ये पासपोर्ट photography के ऊपर नीचे हम लोग डेट डालते हैं।
ओके,
एक photography का नीचे अभी आठ फोटोग्राफ्स है, उसमें एक के ऊपर नीचे डेट डाल देते हैं। कस्टमर ये डेट बोल दिया ना, दस साल के बाद भी ये डेट बोल दिया तो हम लोग इसका प्रिंट आउट निकाल के देते हैं, निकाल के से, सेव करके रखते हैं हम लोग।
निकाल के दे देंगे। So that is very good thing. अच्छा, उसके अलावा मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगा जो मैं नोटिस कर रहा हूँ जैसे ही मैं studio में आया, जैसे यहाँ पर ये कुछ दो सर्टिफिकेट्स है, क्योंकि क्या होता है कोई studio डाल रहा है तो उसे नहीं पता होता कि भाई ये सर्टिफिकेशन लाइसेंस है क्या, ये क्या चीज़ है ये।
ये एक तो शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट लाइसेंस है, एक गुमस्ता लाइसेंस है।
हाँ, थोड़ा सा इसको थोड़ा और, अ, अ, सरल शब्दों में या थोड़ा इजी उसमें बताएंगे ताकि दर्शक समझ पाए क्या चीज़ होता है ये। ये नगर पालिका का कुछ है ये।
गुमस्ता लाइसेंस
हम्म,
एक मिनट एक मिनट बाहर निकाल रहा हूँ।
हाँ एक मिनट निकाल रहे हैं बाहर वो ज़रा। हाँ।
ये तो गुमस्ता लाइसेंस है, ये शॉप एस्टेब्लिशमेंट लाइसेंस है।
ओके। ओके।
हाँ।
तो अगर कोई studio खोल रहा है तो ये चीज़ें ज़रूरी है।
studio खोलते तो ये नगर पालिका का ये लाइसेंस ज़रूरी है। कभी भी वो लोग आके पूछ लेगा तुम्हारा लाइसेंस क्या किधर है करके, तो ये दोनों अपना नाम में होना ज़रूरी है।
ओके। तो मतलब कोई studio डालेगा तो इस तरह के दो लाइसेंस आपके पास होना चाहिए।
होना होना चाहिए गुमस्ता बराबर।
गुमस्ता लाइसेंस हुआ। अब अलग अलग शहरों में जैसे बम्बई में इसे क्या यहाँ कहा जाता है गुमस्ता लाइसेंस जो शॉप्स डालते हैं। आप अगर आप नॉर्थ इंडिया में जाएंगे तो शायद वहाँ पर किसी और नाम से इसे जानते हैं। बट आ, ये चीज़ें जो है ना दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कोई भी बिज़नेस शुरू करने से पहले आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि लाइसेंस कौन सा लगेगा। उसके अलावा ये जो आपने खर्चा किया है studio में, ये कितना खर्चा आएगा आपका इंटीरियर का सारा ये सब?
ये तो मैं पहले किया, मतलब आठ साल पहले <laughs> आठ साल पहले हुआ एक अच्छा, तभी अप्रोक्स तीन से चार लाख रुपए इंटीरियर में खर्चा किया मैंने तभी।
हाँ, ये भी तो खर्चा तो होता है ये भी ना। हम्म। जिसमें सब आपका सब एयर कंडीशनिंग सब फ्लोर फ्लोर सारा चीज़ आ गया।
आ, नहीं, एयर कंडीशनिंग फ्लोर ये सब हाँ फोर फोर लैक्स तक हो गया हो गया चार लाख तक हो गया।
चार लाख तक। ओके। सो भैया देखिए ये भी एक खर्चा होता है कि अगर आप PHOTO STUDIO डाल रहे हैं तो आपका फर्नीचर है या रखने की जगह हो गई, अंदर एसी हो गया, उसके अलावा आपको इस तरह से काउंटर बनाना है, चेयर है, फर्नीचर होता है छोटे छोटे रखने के लिए, प्लग पॉइंट्स हैं अलग अलग बनाए हुए हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना दोस्तों बहुत ही मैटर करती हैं जब आप एक अपना studio डालते हो। फिर यहाँ जैसे डस्टबिन रखी हुई है नीचे, यहाँ पे इन्होंने अलग अलग जो है यहाँ पर जिस आ, सारा फ्रेम्स लगाने की जगह। और यहाँ पर आप देखिए ये आपका मेरे ख्याल से एडिटिंग प्लेस है, राइट?
एडिटिंग प्लेस है।
हाँ, थोड़ा इधर माइक पे आ जाइए आप एक बार। हाँ, ये तो ये आपके एडिटर हैं यहाँ बैठे हैं।
ये ये अपना एडिटर है मिस्टर सन्नी।
ओके, हाँ, हेलो हेलो सनी।
ये सन्नी ये फोटो एडिटिंग करते इधर।
हाँ ओके।
अभी अभी इन्होंने एल्बम बना रहे हैं, ये एल्बम बना रहे हैं, वेडिंग वेडिंग एल्बम बना रहे हैं।
अच्छा, ये ये वेडिंग का एल्बम है। ओके, तो इस तरह से सारा एडिटिंग का काम होता है पूरा। ओके, तो आपके दो एडिटर, ये भी जगह है,
अभी एक एडिटर अभी आज आए नहीं है, दूसरा एडिटर रहते हैं, आज आए नहीं है छुट्टी पे इसके लिए।
ठीक है। ओके, तो जैसे किसी को एडिटिंग कराना हो तो वो काम भी आप लेते हैं सारा जॉब? मान लीजिए किसी ने कहीं से बाहर से करके आया तो भी।
हाँ, अभी कस्टमर आजकल क्या कस्टमर फोटोग्राफर, अभी मेरा photography नहीं, कोई आउटडोर photography कोई करवाते हैं फोटोग्राफर से, तो खाली photography क्लिक शूट करके फिर पेन ड्राइव में ले लेते, फिर हम लोग के पास लेके आते हैं एल्बम बनाने के लिए।
हम्म।
ऐसा रहता है कस्टमर आजकल, रनिंग कस्टमर ऐसा रहता
ओके ओके, ऐसा रहता है पूरा। तो यहाँ जो आप जैसे कर रहे हैं तो आप क्या क्या सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ करते हैं यहाँ पे?
है। फोटोशॉप ये कौन सा सनी
सनी, हाँ थोड़ा बताएंगे। हाँ,
हाँ सर फोटोशॉप सी एस सिक्स है ये।
सी एस सिक्स पे। ओके ओके, तो ये क्या आपका लाइसेंस कॉपी रहता है या अपना वैसे ही रहता है सब?
जी हाँ। नहीं अपना सर ये लाइसेंस कॉपी है।
लाइसेंस कॉपी है। चलिए ये बहुत अच्छी बात है। देखिए लाइसेंस कॉपी आप हमेशा यूज़ करिए दोस्तों, सस्ती आती है और आप तो मंथली रेंटल पे भी मिल जाता है। मैंने वीडियोस बनाए इसके ऊपर, आप देखिएगा ज़रूर। तो एडिटिंग के लिए क्या किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए सनी?
एडिटिंग के लिए अपना जो है कलर करेक्शन वगैरह ये सब प्रॉपर होना चाहिए, कटिंग वगैरह प्रॉपर होना चाहिए।
हम्म।
फिर लाइटिंग इफ़ेक्ट नहीं सॉरी लाइटिंग लाइटिंग इफ़ेक्ट वगैरह भी सब प्रॉपर करना चाहिए।
हम्म, चलेगा चलेगा, नहीं नहीं अंदर है, सैनिटाइज किया हुआ।
फिर उसके बाद आप एडिट कर सकते हैं अच्छे से।
ओके। और जनरली जब आप एडिट कितना टाइम लेते हैं अगर मान लीजिए पूरा वेडिंग को एडिट करने में?
एक्चुअली हम लोग तो एल्बम डिजाइनिंग तो मैं अपना थर्टी से फोर्टी पेज तक का वन डे में कर लेता हूँ।
वन डे में, वेरी गुड। हाँ, ओके
जी हाँ जी। बाकी अभी पासपोर्ट वगैरह बनाना है तो हम लोग का स्पीड के ऊपर है।
ओके
अभी एक घंटे में मैं हंड्रेड फ़ोटो पासपोर्ट साइज़ बना लेता हूँ।
ओके। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि जहाँ मेरा भी इतना एक्सपीरियंस है, हालांकि मैं वेडिंग नहीं करता हूँ, but delivery is very very important in photography business की आपने एक कस्टमर का काम लिया, उसको आप कब डिलीवर कर रहे हैं, तो आप आपका जो भी एडिटर है वो अपने काम में एक्सपर्ट होना चाहिए कि भाई जिस दिन काम लिया उसके उसी दिन, जैसे पासपोर्ट है तो आपको उसी दिन डिलीवरी देना पड़ता है पूरा।
बराबर है। टाइम में डिलीवरी डिलीवरी बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो आखिर में
कस्टमर को टाइम दे दिया तो अभी कस्टमर को शाम को मैं बुला देगा। अगर इवन इवन एक पासपोर्ट photography है उसको भी शाम को बुला दिया तो शाम को रेडी रहना चाहिए, नहीं तो
ओके ओके। तो जोसेफ जी एक चीज़ मैं लास्ट में ख़त्म करूँगा अभी, और मैं आपसे आखिर में पूछना चाहूँगा कि जो लोग सोच रहे हैं अपना PHOTO STUDIO डालने के लिए या सोच रहे हैं कि इसमें हम पैसा इन्वेस्ट करें, तो उनके लिए खाली आप ऐसी दो चीज़ें बताएं जो उनको नहीं करनी चाहिए और दो चीज़ें ऐसी जो उनको ज़रूर करना चाहिए।
ओके।
ऐसी कौन सी चीज़ है जो ध्यान रखना चाहिए भाई ये मत करो, ये गलती मत करो। ऐसी होता है ना कई बार कि भाई ये ठीक है आपने बाईस साल में सीखा, भाई ये गलती तो नहीं करना है।
ये अभी आज का तारीख में मैं ये एडवाइस करेगा ज़्यादा पैसा इसमें इन्वेस्ट नहीं करने के। अभी फ़ोटो मिनिमम मिनिमम में स्टार्ट करने के, उसमें एक्सपीरियंस से फिर आगे बढ़ने के। अभी कैमरा बोलते हैं मा, मार्च फाइव ले लो, मार्च सिक्स लेने का, ये सब है ना बाद में करने के। स्टार्टिंग से छोटा इसमें इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट करके फिर उसी में तो कमा के फिर आगे बढ़ने के।
ओके
नहीं डायरेक्ट डायरेक्ट अभी पैसा ज़्यादा इन्वेस्ट करके फिर आ, मतलब ये फेल नहीं होना चाहिए ऐसा है।
ओके, वेरी गुड, right right. तो आपका कहने का मतलब भाई अपना जैसे beginner photographers होते हैं, अपने पचास साठ हज़ार के कैमरे से शुरुआत करो और अपना लेंस लेके उस पर आप सीखो और उसके बाद फिर धीरे धीरे अर्निंग हो रहा है तो हाँ राइट।
कैमरा में शुरुआत करने के studio, फिर फिर धीरे धीरे आगे बढ़ने के, बराबर है।
और एक चीज़ और लास्ट में पूछूंगा आपसे कि आ, आपको क्या लगता है अब आगे क्या फ्यूचर है photography आफ्टर कोविड? ये जैसे जो आपका PHOTO STUDIO आज यहाँ पर बाज़ार में, तो आज क्या फ्यूचर है photography का after Covid?
After Covid after Covid business से पहले के जैसा पिकअप होएगा। अभी मैं मैंने पहले बताया था फिफ्टी परसेंट अभी डाउन है कोविड का टाइम में फिफ्टी परसेंट डाउन है, सारी बिजनेस डाउन है, तो वो कवर अप होएगा।
राइट। नहीं अभी तो सारे ही बिजनेस थोड़ा डाउन ही है, हाँ,
मेरा होप वही है कवर अप होएगा, बिजनेस कवर अप होएगा।
क्योंकि अभी वेडिंग वैसा उतना लार्ज स्केल पे नहीं हो रहा है जैसे लोग कर रहे थे पहले।
नहीं है, नहीं है, नहीं है। फिफ्टी जेंट्स का है अभी इवेंट्स वगैरह फिफ्टी जेंट्स का लिमिट है, तो बहुत सारा इवेंट्स कैंसिल भी हो गया, वेडिंग photography कैंसिल हो गया, बहुत सारा कैंसिल भी होता है।
हाँ
तो फ्यूचर तो आएगा, फ्यूचर आएगा। फिलहाल ये पीरियड तो अपने को थोड़ा सफ़र करना पड़ेगा ऐसा है।
काटना पड़ेगा। ओके। तो दोस्तों ये एक छोटा सा आज मैंने एक आपको विज़िट किया है studio के अंदर। मैंने कहा चलिए आज का दिन जो है हम एक studio विज़िट करते हैं और इससे काफ़ी सारे लोगों को थोड़ा सा जानकारी तो मिलेगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे जल्दी से लाइक कर दो और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर दो जल्दी से सब्सक्राइब इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए। और thank you so much Joseph साहब, आपने टाइम दिया।
Okay okay thank you welcome.
Okay so thanks once again and जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.